Hello children, how are you all? I hope you all are doing good. तो प्यारे बच्चों, आज हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम हिंदी के स्वर सीखेंगे। ओके, जैसे कि इंग्लिश में लेटर होते हैं ए बी सी डी, वैसे ही हिंदी में स्वर और व्यंजन होते हैं। तो बच्चों, आज हम स्वर रिपीट करेंगे जैसा कि आपने पहले पढ़े हैं। ओके, आप सब तैयार हैं? आप सब तैयार हैं? वेदिका, श्रेयांश, अद्विक, अवधूत, अर्पणा, स्पृहा, प्रथा, त्रिषा, मयूर, प्रिंस, आप सब तैयार तो हैं ना पढ़ने के लिए? अच्छा, आप सब तैयार हैं? वाह, गुड, क्लैप योरसेल्फ। आप तो बहुत ही अच्छे बच्चे हैं। आप सबको हिंदी पढ़ना अच्छा लगता है ना? तो ठीक है, चलो अभी हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा, ये कौन बताएगा मुझे ये क्या लिखा है? ये क्या लिखा है? अ से हम्म अरे वाह, अ से अनार। अनार सबको पसंद है? हाँ, पसंद तो है, पर यहाँ तो कहीं अनार नहीं दिख रहा। अभी अभी देखते हैं, आप सबको जोर से बोलना है अ से अनार, फिर देखो अनार आ जाएगा। बोलो आप सब, अ से अनार। अरे अनार आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। अरे वाह, अ से अनार आ गया। अ से अनार देखो ताजा, खाए इसको मुन्ना राजा। अ से अनार। देखो जब हम इसको छीलते हैं तो इसके अंदर क्या निकलता है? अनार के मीठे मीठे लाल लाल दाने। अरे वाह, अ से अनार। गुड, आप सब तो बहुत होशियार बच्चे हैं। आप सबने देखा ना अनार कैसे आ गया। अभी और क्या होता है अ से? अब कौन मुझे बताएगा? अनार तो गया, और क्या होता है अ से? ओके, अ से और किसने बताया? अरे अमरूद। अरे हाँ, अ से अमरूद भी सीखा था आप लोगों ने। तो अमरूद जोर से बोलो, अमरूद आ रहा है। अरे वाह, अमरूद भी आ गया। अ से अमरूद, ये भी फल होता है, अनार भी फल होता है और अमरूद भी फल होता है। आप सबको पसंद है? अरे वाह, अ से अमरूद। अभी और क्या होता है अ से? आप सबने और सीखा था ना, अ से कुछ और भी सीखा था। चलो फिर देखते हैं क्या होता है अ से। अभी अमरूद भी गया, अब क्या होता है अ से? हम्म, कौन मुझे बताएगा? कौन बताएगा? वेदिका। ओ गुड, अ से क्या होता है?
अजगर। देखो तो अरे वाह, अजगर आने लगा, ज़ोर से बोलो, ओ अ से अजगर। अरे वाह, ये देखो, अ से अजगर आ गया। अजगर, अ से अजगर। देखा आप सबने, अजगर कैसे आ गया आप लोगों के कहते ही अ से अजगर। आप सब बहुत होशियार बच्चे हैं। अरे वाह, अ से अजगर, अ से अमरूद, अ से अनार। ये देखो अनार भी आ गया। तो आज क्या क्या देखा आप लोगों ने? अ से अनार, अ से अमरूद, अ से अजगर। आप लोगों ने देखा था ना अनार के अंदर कैसे मीठे मीठे लाल लाल दाने थे। आप सबको खाना चाहिए अनार, बहुत हेल्थी होता है, इसका जूस भी पीना चाहिए। अभी क्या देखेंगे हम? अ के बाद क्या आता है, कौन मुझे बताएगा? आ, ठीक है, ये देखो आ गया आ। अभी अ के बाद आ। अभी आ से कौन मुझे बताएगा क्या होता है आ से? हम्म, कौन बताने वाला है मुझे आ से क्या होता है? अरे वाह, आ से आम। पर आम तो कहीं नहीं दिख रहा, आप सबको जोर से बोलना पड़ेगा, आ से आम। यस गुड मेरे प्यारे बच्चों, आप सबने तो ठीक बताया, आ से आम। ये देखो आम भी आ गया। आ से आम फलों का राजा, कर देता है मोटा ताजा। आम क्या होता है? फलों का राजा। और ये हमारा नेशनल फ्रूट भी होता है। आप सबको पता है, आप बहुत ही होशियार बच्चे हैं। आ से आम, आ से आम फलों का राजा, कर देता है मोटा ताजा। देखो कैसे डांस कर रहा है, आप सबको भी बोलना है, आज से आम फलों का राजा, कर देता है मोटा ताजा। गुड गुड, आप सब बहुत होशियार बच्चे हैं। अभी और कौन बताएगा मुझे, आप लोगों ने और क्या क्या सीखा था पहले? आ से, हम्म, अरे वाह, आ से आग भी सीखा है। हाँ तो ये देखिए, आ से आग। ये क्या होती है भाई? बच्चों को आग से दूर रहना चाहिए। आ से आग, आग से हाथ जल जाता है ना, तो छोटे बच्चों को आग से दूर रहना चाहिए। ठीक है बच्चों, आ से आग। और क्या होता है आ से? और क्या होता है आ से? हम्म, एक चीज तो रह गई, ये तो हम सबके घर में हमें मिलती है, आ से आलू। ये तो हमें हमेशा हमारे घर में दिखते हैं ना। ये देखो आलू आ गए, टोकरी में रखे आलू आलू आलू। आ से आलू, आप सबको बहुत पसंद है आलू की सब्जी ना। आ से आलू। अभी आज क्या क्या देखा आप लोगों ने? आ से आलू, आ से आग। अ से और क्या चीज़ रह गई है? यस आम फलों का राजा तो रह ही गया। आ से आम। वेरी गुड क्लैप योरसेल्फ बहुत अच्छे बच्चे हो आप सभी लोग। अभी क्या आ गया? ई। ई से ई से क्या क्या होता है? हम्म? क्या होता है ई से? यस ई से इमली। पर इमली भी नहीं दिख रही, ज़ोर से बोलना पड़ेगा। ई से इमली, मेरे पीछे बोलो, ई से इमली, फिर इमली भी आ जाएगी। बुलाओ इमली को। ई से इमली, जल्दी आ जाओ। अरे वाह, ई से इमली आ गई, ई से इमली। ये क्या होती है? खट्टी खट्टी होती है। जब हम खाते हैं तो कैसे लगती है? खट्टी खट्टी लगती है। आप सबने खाई है क्या? अच्छा नहीं खाई है। किसी ने खाई भी है? अच्छा तो जिसने नहीं खाई है वो टेस्ट करके देखिएगा, खट्टी खट्टी लगती है इमली। ई से इमली। और क्या होता है ई से? और कौन मुझे बताएगा ई से और क्या क्या होता है? ये तो खट्टी हो गई। अब मीठे की बात कर रहे तो क्या होता है ई से? मीठा मीठा। हम्म ये आ गई हमारी इमरती। ई से इमरती, ये हलवाई की दुकान पे मिलती है। घर पे हो सकता है मम्मा भी बनाती हूँ आप सबकी। ई से इमरती, ये मीठी मीठी होती है, रस में भरी हुई। ई से इमरती। अरे वाह, अच्छी होती है मीठी मीठी, सबको पसंद है। अच्छा ठीक है, अभी हो गया ई से इमली, ई से इमरती। अभी क्या रह गया हमारा ई से? कौन बताएगा मुझे, कौन बताएगा? अरे वाह, very nice very nice Spriha, Arpana, Advik, आप सबको बताया है भाई ई से ये क्या निकलने वाला है भाई? क्या आने वाला, क्या आने वाला, क्या आने वाला? इंद्रधनुष। अरे वाह, ये देखो बादलों के बीच में से इंद्रधनुष आ गया। ये देखो, ये कहाँ आता है? आसमान में निकलता है ना, आप सबने देखा होगा बारिश के बाद जब धूप सूरज भी होते हैं तो कभी-कभी हमें आकाश में देखने को मिलता है। ई से इंद्रधनुष। Very nice very nice all of you. अभी देखा आप सबने, इसमें कितने रंग होते हैं? सेवन कलर्स होते हैं, सात रंगों से बना हुआ होता है ना इंद्रधनुष, इसलिए इसको सेवन कलर फिल करे हुए हैं। अभी देखो ई से क्या क्या है? ई से इंद्रधनुष, ई से इमली। अरे खट्टी तो आ गई, अभी मीठी इमरती। आओ आओ आओ, ई से अब सब एक साथ जोर से बोलेंगे, ई से इमरती, ई से इमली, ई से इंद्रधनुष। Okay, clap yourself, clap yourself, good children. Okay children, अब अगली बार हम क्या, क्या करेंगे? अब अगली बार हम ई से ईख देखेंगे, बड़ी ई देखेंगे। ओके, तो take care children, bye bye.